Post Office Bill 700 साल बाद आ रहा था, मेरी उमीद ये थी कि अगर हम बात करें कि किस तरीके से उसका Market Share बढ़ाएंगे, किस तरीके से हम Modernization करेंगे, किस तरीके से हम Services को पुक्ता करेंगे, किस तरीके से Reallocation of Assets करेंगे, किस तरीके से हम घर-घर तक Post Office को पहुचा पाएंगे, करना चाहि आइसे बिनन्ति भी करता हूं, धन्यवाद जैहिन। जो Surveillance से कम नहीं है। जिस तरीके से कुछ महीन, एक महीने पहले मैंने माननिया मंत्री जी को चिथी भी लिखी थी, जब हमारे phones पे एक message आया था कि State Sponsored Surveillance, जिसका मतलब है एक sitting Member of Parliament के State Sponsored Surveillance Attack हो रहा है, इस पे कारवाई होनी चाहिए। इन्वेस्टिकेशन कुछ नहीं हुआ है, आज तक मुझे उनकी चथी का जवाब भी नहीं मिला है। Same चीज अब हम यहाँ पे देख रहे है, Personal Data Protection Bill में, National Security की आड में, Surveillance, इसके आड में, Surveillance, और Surveillance यहाँ पे क्या, Interception क्या क्या कह रहा है, किस-किस चीजों पे Interception कर सकते हैं, Under which rules, Security of the State, Friendly Relations with Foreign States, Public Order, Emergency, Public Safety, Contraventions of the Provision of this Bill, or any other laws. Emergency को गाली देने वाले, आज Emergency की आड में, आपका वो कर सकते हैं, Interception कर सकते हैं, Parcells का. दूसरी चीज, Clause No. 10, कि कोई Liability नहीं है, Services में अगर दिकत हो, Fault हो, कोई Liability नहीं है, Liability को डिसाइद करेगा कि इंजर सरकार कर गी, उस Bill में प्रावधान है. तो इस Bill में हम ये क्यों नहीं कह सकते हैं, There will be Liabilities, if there is lack of Services. ये मुझे इस बात से बड़ी दिकत है, कि सरकार डिसाइड करेगी, कि किस तरीके से Liabilities डिसाइड होंगी. खुली छूट दी जा रही है, Director General Sahib को और उनके Officers को, कि Interception के नाम पे वो Goods को Damage भी कर सकते हैं, लेटर्स खोल सकते हैं, Privacy का हनन हो सकता है, पर कोई कारवाई नहीं की जाएगी. साथी साथ में लास्ट में बस एक ही चीज़ कहना चाहूंगी, मैं उमीद करती हूं कि ये positively इसको लेंगे और इस पे काम करेंगे. पर साथी साथ में लास्ट में बस एक चीज़ कहना चाहती हूं सर, कि Surveillance हो, Interception हो, National Security की आड़ में Opposition को दबाने का काम किया जाए, लोगों को चुप कराने का काम किया जाए, ये Democracy के खिलाफ है और हमारे सम्विधानिक अधिकारों के खिलाफ है, तो इसको मैं इन दो clauses के अ Honorable Dr. Anil Agrawal